आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। विधानसभा निर्वाचन के लिए ज्यादा से ज्यादा मतदान हो, इसके लिए जनपद पंचायत नर्मदापुरम में सभी ग्राम पंचायतों में शपथ ग्रहण, नुक्कड़ नाटक, कठपुतली प्रदर्शन, रंगोली प्रतियोगिता, वाद विवाद प्रतियोगिता, मानव श्रृंखला, भजन गायन, दीवार लेखन, खेलकूद प्रतियोगिता, ईवीएम मशीन का प्रदर्शन आदि मुख्य गतिविधियों की जा रही हैं। स्वीप गतिविधियों की श्रृंखला में मतदाता जागरूकता के लिए नर्मदापुरम के शासकीय गृह विज्ञान महाविद्यालय की छात्राओं ने नुक्कड़ नाटक के माध्यम से विशेषकर उन दिव्यांग और बुजुर्ग मतदाताओं के अधिकार के विषय में बताया, जिन्हें घर पर ही मतदान की सुविधा दी जाएगी। इसी प्रकार शासकीय आईटीआई नर्मदापुरम में भी मतदाता जागरूकता कार्यक्रम के अंतर्गत बड़ी संख्या में आईटीआई के छात्र छात्राओं ने मतदान करने की शपथ ली। इस दौरान शपथ के माध्यम से मतदाताओं को मतदान करने का संदेश दिया गया। टीकमगढ़ जिले में लोगों को स्वतंत्र और निर्भीक होकर मतदान करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। पुलिस द्वारा फ्लैग मार्च निकालकर ग्रामीणों को विश्वास पर्ची देकर निश्चित रूप से मतदान करने का आग्रह किया जा रहा है। इसी क्रम में कल जिले के दिगौड़ा थाना के गांव बमोरी कला, वीरऊ, खरोई, मऊ, बछौड़ा, नादिया, विजरावन, बिलगाय और दिगौड़ा में सशस्त्र जवानों ने एसडीओपी अभिषेक गौतम के नेतृत्व में फ्लैग मार्च कर लोगों को मतदान करने के लिए प्रेरित किया। विधानसभा चुनाव के लिए प्रत्याशियों की घोषणा करने के बाद अब राजनीतिक दल चुनाव प्रचार में जुट गए हैं। आज भाजपा के शीर्ष नेता प्रदेश के विभिन्न जिलों में प्रचार कर रहे हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सीहोर, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर राजगढ़ व हरदा पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष विष्णु दत्त शर्मा भिंड, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ग्वालियर, केंद्रीय मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल सागर व रायसेन, केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी भोपाल व राजगढ़ जिले की विधानसभाओं में पार्टी प्रत्याशियों के समर्थन में चुनाव प्रचार कर रहे हैं। इस बीच आज प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ छिंदवाड़ा विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी के रूप में अपना नामांकन पत्र दाखिल कर रहे हैं। इसके पहले वो रोड शो में हिस्सा ले रहे हैं। प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी मध्य प्रदेश ने विधानसभा चुनाव में शत प्रतिशत मतदान सुनिश्चित करने के लिए जनता की आवाज आकाशवाणी के साथ नामक एक खास कार्यक्रम शुरू किया है। इसमें हम आम लोगों द्वारा मतदान के लिए की जा रही अपील को शामिल कर रहे हैं ताकि अन्य श्रोता भी मतदान के लिए प्रेरित हों। बस फिर देर क्या है, अपनी आवाज में मतदान क्यों करना चाहिए पर केंद्रित एक बढ़िया सा वीडियो संदेश रिकॉर्ड करिए और अपने नाम और शहर के नाम के साथ हमारे व्हाट्सएप नंबर नौ चार शून्य छह पाँच दो तीन शून्य तीन पाँच पर भेज दीजिए। हम आपके संदेशों को प्रतिदिन हमारे समाचारों के साथ प्रसारित करेंगे और हमारे सोशल मीडिया पेज पर भी साझा करेंगे। हाँ, आप भी मतदान अवश्य करिए। आइए अब सुनते हैं सिंगरौली के कल्याण सिंह का संदेश।
संविधान से हमें मिला है वोटिंग का अधिकार। संविधान से हमें मिला है वोटिंग का अधिकार। सोच समझकर ही चुने हम अपनी सरकार। सत्रह नवंबर भूल न जाना, सुनो ध्यान से यार। सत्रह नवंबर भूल न जाना, सुनो ध्यान से यार। चूक गए तो पाँच साल तक करना होगा इंतजार। चूक गए तो पाँच साल तक करना होगा इंतजार। संविधान ने हमें दिया है यह अनुपम वरदान। संविधान ने हमें दिया है यह अनुपम वरदान। और मतदान से ही हो सकेगा हम सबका कल्याण।
मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने मीडिया से अपील की है कि वह मतदाताओं को जागरूक करने और पेड और फेक न्यूज की रोकथाम में सक्रिय भूमिका निभाएं। श्री राजन आज भोपाल में आयोजित मीडिया कार्यशाला को संबोधित कर रहे थे। कार्यशाला में चुनाव आचार संहिता सहित चुनाव से जुड़े विभिन्न पहलुओं की जानकारी मीडिया कर्मियों को दी गई। अब कुछ समाचार संक्षेप में। जबलपुर में नाम निर्देशन पत्र प्रस्तुत करने के तीसरे दिन एक नामांकन पत्र दाखिल किया गया है। जबलपुर पूर्व विधानसभा क्षेत्र से लखनलाल ने प्रस्तुत किया है। वह इंडियन नेशनल कांग्रेस के उम्मीदवार हैं। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।